maine jhooth nahin bola। इस सेंटेंस की इंग्लिश जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए इस सेंटेंस को इंग्लिश में translate करते हैं एकदम बेसिक से। तो पहले हम देखते हैं सेंटेंस के अंत में क्या है। तो इस सेंटेंस के अंत में है बोला। तो जिस हिंदी सेंटेंस के अंत में क्रिया के साथ आ करके आता है, जैसे इसमें ना कि बोला, तो ऐसे सेंटेंस pastindefinitesentence का सेंटेंस होता है और ये नेगेटिव है। तो पास्ट इंडेफिनिट के नेगेटिव को इंग्लिश में translate करने का स्ट्रक्चर होता है। पहले लिखते हैं सब्जेक्ट, इसमें सब्जेक्ट है मैंने, तो मैंने की इंग्लिश लिखेंगे आई, उसके बाद हम लिखेंगे हेल्पिंग वर्ब did, फिर नॉट लगाएंगे, फिर लिखेंगे झूठ। देखिए झूठ बोलना को इंग्लिश में कहते हैं टेल अ लाई, तो हम लिखेंगे tell a lie. I did not tell a lie, maine jhooth nahin bola। इस सेंटेंस की इंग्लिश है I did not tell a lie. तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के और भी hinditoenglishtranslation के नेक्स्ट वीडियो में। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे और भी सेंटेंसेस का english translation वीडियो देखने के लिए इस चैनल के playlist में जाएं।